हेलो एवरीबॉडी, आज स्टार्ट करेंगे क्या? क्या? Friction. ठीक है, Friction क्या है भाई? Friction, friction is a necessary evil. क्या है जी? नेसेसरी इविल। इसका होना बहुत जरूरी है। छोटा शैतान है, छोटा शैतान, इविल है ना। अब ये Friction है क्या वैसे? By the way friction force है, फोर्स है चंपकलाल, Friction फोर्स है। क्या है Friction? फ्रिक्शनल फोर्स है ना। और ये लगता किसके बीच में है? बिटवीन, बिटवीन, बिटवीन लिखा हुआ है, टू कॉन्टैक्टिंग सरफेसेस, सरफेसेस पर लगता है ना, सरफेस फोर्स है ये। समझ रहे हो बात को? कैसे लगता है? Parallel to surfaces, parallel to contacting surfaces. Parallel लगता है कि परपेंडिकुलर लगता है? पैरेलल लगता है। कब लगता है? कब लगता है Friction? कब लगता है? हर जगह Friction लगता है भाई साहब। मैं अपना अगर हाथ भी यहाँ रखे हूँ तो Friction की वजह से रखा हूँ, फिसल गया ऐसे, ए, ऐसे रखा फिसल जाएगा ऐसे, अगर Friction नहीं होगा तो फिर कोई मॉडल स्टाइल नहीं मार पाएगा इसे, है ना। कैसे? हाँ, मतलब आप पेन से अगर लिख भी रहे हो ना, या मैं चौक से लिख रहा हूँ तो Friction की वजह से लिख पा रहा हूँ। हाँ, बिज बिज होता रहता है, सही कह रहे हो। अब लेकिन क्या है, देखो अब ये तो Friction का आइडिया तो है ही अपन को, है कि नहीं? थोड़ा बहुत आइडिया तो है, है। जैसे आप एक ब्लॉक को चला के छोड़ दो तो जमीन पे चलने के बाद थोड़ी देर बाद रुक जाएगा। किसने रोका? Friction ने रोका। जैसे मान लो ये ब्लॉक है, हाँ, इसको मैं ऐसे किसी ज़मीन पर रखूं और धकेल दूं तो क्या होगा? रुक जाएगा। नहीं रुक जाती हैं चीज़ें। जैसे ब्लॉक ऐसे इसको फेंक दूं मैं भी, ऐसे ज़मीन पे फिसलता हुआ जाएगा, थोड़ी दूर जाके रुक जाएगा। काहे रुकेगा? Friction ने रोका। Friction ने क्या किया? किधर को लगा? किसके अपोजिट लगा? मोशन के अपोजिट लगा, वेलोसिटी के अपोजिट लगा, पक्का? हाँ, हंड्रेड परसेंट, टू हंड्रेड परसेंट। ठीक है। साइकिल चलाई कभी किसी ने? पक्की बात है। तो साइकिल जब आप साइकिल पे बैठे तो साइकिल आगे बढ़ाई पैडल मारने पर, तो Friction किधर लगा? अपोजिट। कैसे अपोजिट? साइकिल पे बैठे, साइकिल के पैडल मारने शुरू किए तो साइकिल आगे बढ़ी। किसने आगे बढ़ाई?
मैं आगे बढ़ा, मुझे किसने आगे बढ़ाया? तो Friction किधर लगा? आगे लगा होगा यार। अगर मान लो जहां पर ग्रीस पड़ी होती, नीचे जमीन पर ग्रीस लगी होती, ग्रीस, ग्रीस समझते हो, ऑयल पड़ा होता एकदम बढ़िया थिक लेयर एकदम, और मैं चलने की कोशिश करता तो मैं गिर पड़ता यहीं पर, आगे नहीं बढ़ पाता। मैंने जमीन को किधर धक्का मारा? पीछे। मैं अपने पैर से जमीन को, जैसे ये उंगलियां हैं तो मेरी उंगलियां, ये मान लो मेरे पैर हैं, तो अभी ये मैं जब चलूंगा तो मैं इस बो, इसको पीछे धकेलूंगा और आगे बढ़ूंगा, तो इस पर Friction किधर लगा? पीछे। और पैरों पर Friction किधर लगा? आगे। तो पैर आगे बढ़ते चले जाएंगे। नहीं समझे बात को? तो Friction की वजह से मोशन होता है या Friction मोशन को रोकता है? दोनों ही केसेस हैं। तो Friction लगता कहाँ है, क्या करता क्या है, Friction का जीवन का मकसद क्या है? फिसलने से बचाना, बस। Friction opposes slipping. क्या करता है Friction? Friction opposes slipping. किस बात का अपोज करता है? Friction चलने से नहीं रोकता, Friction मोशन का अपोज नहीं करता। Friction कई बार चीजों को चलाता है, कई बार Friction मोशन का अपोज भी करता है, कई बार Friction की वजह से मोशन जनरेट हो रहा होता है, है ना? हाँ, Friction की वजह से चल पाती दुनिया में जितनी चीजें चल रही जमीन पर, सब Friction की वजह से चल रही। अगर आपकी बाइक के नीचे पेट वो डाल दी जाए, ग्रीस लगा दी जाए, चिकना कर दिया जाए एकदम, तो आप एक्सीलेट करोगे ना, वहीं पहिए घूमते रहेंगे, गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। कभी कभी कीचड़ में फंस जाते हैं टायर। हाँ बोलो, एरोप्लेन को क्या? एरोप्लेन जब जमीन पर चलता है तो Friction चलता है, हवा में उड़ने के बाद Friction जमीन कैसे लगाएगी? मजाक चल जाएगी, है ना? जब तक कोई चीज, अगर किसी चीज, कोई चीज चल रही है, हर किस पे, हर जगह Friction है। अब कहीं पर Friction ज्यादा है, कहीं पर Friction कम है, लेकिन बहुत ध्यान से सुनना, Friction क्या करता है? अपोजेज स्लिपिंग, स्लिपिंग का अपोज करता है। बस Friction के जीवन का एक ही पर्पस है, समझना बात को। फिसलने से रोकता है, फिसलने नहीं देगा तो कैसे हो सकता है? उसकी अपनी एक लिमिट होती है Friction की। अभी जैसे मैंने कहा ये मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर एक दूसरा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अभी ये जो दूसरा ऑब्जेक्ट छोटा है उसको बड़ा कर लियो, ये ऑब्जेक्ट के ऊपर एक दूसरा ऑब्जेक्ट रख दिया। अब मैं नीचे वाले ऑब्जेक्ट को चलाऊंगा, नीचे वाले ऑब्जेक्ट को चलाऊंगा, ये चलाया आगे, तो इस ब्लॉक को किसने चलाया?
फोर्स का नाम बताना पड़ता है। इसको इधर किसने चलाया? डस्टर को किसने आगे चलाया? बैट। इस डस्टर को किसने चलाया? अरे इस डस्टर को आगे कौन चलाएगा? फोर्स का नाम बताना पड़ता है। इस पर दो फोर्स लगे, एक नॉर्मल ऊपर की तरफ, एक एमजी नीचे की तरफ। और अगर ये आगे बढ़ा है, एक्सेलरेट हुआ है ये ऑब्जेक्ट, तो इस पर निश्चित रूप से आगे की तरफ एक फोर्स लगा है और वो फोर्स है Friction. तो इस पर, इसको, इस पर Friction किधर लगा? आगे की तरफ। और इस पर किधर लगा? इधर। इस सरफेस पर Friction किधर लगा? पीछे की तरफ। नहीं समझे मेरी बात? तो अभी देखना फिर से देखो, अभी Friction ने क्या किया? मोशन जनरेट किया। इसमें मोशन जनरेट किया कि नहीं? इसको अगर मैं एक्सेलरेट करूंगा आगे तो ये भी एक्सेलरेट हो रहा है। इसको एक्सेलरेट किसने किया? Friction ने किया। किधर को लगा होगा? जिधर मैंने मोशन जनरेट किया। तो Friction ने इसमें मोशन जनरेट किया, मैंने इसमें मोशन जनरेट किया था, इसमें नहीं किया था मैंने, इसमें मोशन नहीं, नहीं ऐसे नहीं सोचते। इस ऑब्जेक्ट पर अगर Friction नहीं लगता तो ये इस पर ऐसे फिसल जाता। फिसलना इसको कहते हैं फिसलना, ये फिसलना कहलाता है। तो अभी Friction कहेगा फिसलना नहीं है तो इसके संग रहो। तो Friction इस ऑब्जेक्ट से कहेगा कि तुम चलो आगे, इस पर लगेगा आगे, इधर आगे की तरफ, और इस वाले सरफेस पर Friction लगेगा पीछे की तरफ। ये बात क्लियर हो गई, पक्की बात है। अब देखना ध्यान से, अभी ये ऑब्जेक्ट है, अभी मैं इसको अगर ऐसे तिरछा करता हूं, ऐसे तिरछा, तो इसको फिसलना चाहिए। कौन फिसलाएगा इसको? Friction नहीं फिसलाता, Friction तो फिसलाने का अपोज करता है। एमजी, एमजी का कंपोनेंट यार, एमजी साइन थीटा, शाबाश। तो अभी इसको नीचे की तरफ फिसलाने की कौन कोशिश कर रहा? कोई इसको रोके हुए है? कौन सा Friction रोकने वाला? स्लिपिंग अभी शुरू नहीं हुई ना, तो अभी इसको कोई रोक रहा है। जो Friction इसको रोक रहा है उस Friction को कहते हैं Static Friction. जब तक इसको रोके रहेगा Static Friction. और चलो चलो चलो, अभी भी नहीं, अब देखना, देखो देखो देखो, फिसला फिसला फिसला, ये फिसला। फिसलते समय भी आपने देखा है थोड़ा धीरे धीरे फिसला। उस समय भी एक Friction इसको फिसलने से रोक रहा था, वो Friction दूसरा था। उस Friction का नाम है Kinetic Friction. हाँ, जब तक स्लिपिंग ना हो, जब तक, अभी अभी स्लिपिंग शुरू हो गई क्या? तो कौन सा Friction? और अभी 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 काइनेटिक, समझ गए? काइनेटिक, काइनेटिक। स्टैटिक कब तक, कब तक लगता है? जब तक फिसल नहीं रहा, और फिसलने की कोशिश तो कर रही है, फिसल तो सकता है लेकिन फिसल नहीं रहा, तो कौन सा Friction फिसलने से रोके हुए है? और जब फिसलने लगा तब भी उसे रोकने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वो Friction कौन सा Friction है? Kinetic Friction. ऐसा क्यों होता है भाई साहब?
अलग अलग नाम क्यों रखे? तुमने कभी जीवन में कोई ऐसे चीजें चलाई नहीं है? चलाई है? किसी अलमारी को धकेला है कभी? तो जैसे कभी आप किसी ऑब्जेक्ट को ऐसे रखे हो, ऑब्जेक्ट है, आप उसको धकेलोगे तो आप देखोगे कि वो ऐसा लगता है जैसे जाम सा हो गया है, और धक्का लगाते लगाते जैसे वो चलता है एकदम भोड़ से चल जाता है। तो जो जब तक वो रुका है तब तक जो Friction होता है वो Static Friction होता है, वो थोड़ा बड़ा होता है Friction. और जब वो एक बार चलना शुरू कर देता है तो वो थोड़ा सा नहीं, स्मूथली नहीं चलता वो, तब भी Friction होता है, बट वो Friction होता है थोड़ा छोटा। उस Friction को हमने अलग नाम दिया, उसका नाम रखा गया Kinetic Friction. ठीक है? नहीं, जो बड़ा होता है वो स्टैटिक होता है, जो स्टैटिक होता है वो बड़ा होता है। नहीं, जो बड़ा होता है वो स्टैटिक नहीं होता, जो स्टैटिक होता है वो थोड़ा सा बड़ा होता है, और जब एक बार स्लिपिंग होने लगती है तो क्या हो जाता है? Kinetic Friction हो जाता है। बात समझ गए? ठीक है। तो ये कॉन्टेंटिंग नहीं है, क्या है? कॉन्टैक्टिंग सरफेसेस है। ठीक है जी। कौन, ये मैं बार बार गलत लिख रहा हूँ, कॉन्टैक्टिंग सरफेसेस। ठीक है जी। अभी Friction के बारे में एक आइडिया हमको ये लग गया है कि अगर ऑब्जेक्ट स्लिप कर रहा है तो जो Friction लगेगा वो Friction होगा काइनेटिक, और अगर ऑब्जेक्ट स्लिप नहीं कर रहा है लेकिन स्लिप करना चाहता है या स्लिप होने की टेंडेंसी है, फिर से रिपीट करेंगे। देखिए दो टाइप्स के Friction है, Friction अपोजेज स्लिपिंग, पहले ये बात याद रखना, और भी पॉइंट लिख लो। Friction may support motion, may oppose motion. ये सब मोशन को सपोर्ट भी कर सकता है, अपोज भी कर सकता है, according to need, according to situation. अगर ऑब्जेक्ट स्लिप कर रहा है तो जो स्लिप कर रहा है उसको हिसाब से वो देख के लगेगा कि कैसे किसको सपोर्ट करना है, किसको रोकना है। ठीक है, ठीक है। तो एक एग्जांपल लेंगे भैया। अभी यहां पर मैंने कहा ये एक ब्लॉक है, सपोज करो, अभी ये किसी वेलोसिटी से चल रहा है, क्या कर रहा है ये? चल रहा है। तो ये किस पर चल रहा है? ग्राउंड पर चल रहा है, ग्राउंड दिख रहा है आपको। तो ये किधर की तरफ जा रहा है? लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहा है कि राइट में जा रहा है? राइट में जा रहा है। तो Friction लग रहा होगा, तो इस Friction कहाँ लग रहा होगा? अरे कहाँ, किस जगह पर लग रहा होगा?
तो अभी आपको थोड़ा ध्यान से देखना है, ये जो ब्लॉक आपको दिख रहा है और ये जो जमीन दिख रही है, ठीक है, ये जो ब्लॉक है और ये जो जमीन है, इस ब्लॉक को देखो, थोड़ा मैं अलग करके दिखाऊंगा। ये ब्लॉक और इसके नीचे मैंने छोटी सी जमीन, जमीन छोटी सी होना चाहिए कि नहीं? छोटी सी जमीन होती है और आसमान भी छोटे से होते हैं, आसमान बड़ा होता है, ठीक है। तो अभी ध्यान से देखना, अभी इस वाले सरफेस पर ये सरफेस, ये सरफेस इधर पर किसी सरफेस से कांटेक्ट कर रहा होगा। अब ये किधर जा रहा सरफेस? आगे की तरफ, तो ये सरफेस इस सरफेस से फिसल रहा है, फिसल रहा है। तो अभी आपने कहा ये चूंकि आगे चलेगा तो इसका लोअर मोस्ट सरफेस आगे फिसलेगा, तो इस पर Friction लगेगा किधर की तरफ? पीछे की तरफ लगेगा कि नहीं? और इस पर Friction किधर लगेगा? जमीन पर, इस पर लगेगा आगे की तरफ। Every action has equal and opposite reaction. कौन सा Friction है ये? काइनेटिक है कि स्टैटिक है? क्या स्लिपिंग हो रही है? अगर स्लिपिंग हो रही है और Friction लग रहा है तो कौन सा Friction? काइनेटिक। तो ये Friction का जो नेचर है उसको हम कहते हैं काइनेटिक। मोस्टली तो काइनेटिक लगता होगा। क्या है मोस्टली काइनेटिक क्या लगता होगा? मोस्टली स्लिपिंग होती रहती है क्या? सड़क पर जितनी गाड़ियां चल रही हैं वो सब स्लिप कर रही है क्या? मूव करने से Friction नहीं लगता। मूव करने से का मतलब स्लिपिंग नहीं है। मैं चल रहा हूं, कैमरा नीचे करो, पैर दिखाओ मेरे, आज मैं जूते पहन के नहीं आया हूं, सैंडलें दिखाओ। नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है, मेरे पैर तक जाना चाहिए। आ रहा है? अब मेरे पैरों को ध्यान से देखना, मैं चल रहा हूं तो बताओ मैं फिसल रहा हूं क्या? पक्का नहीं फिसल रहा हूं। मैं चलते चलते यहां तक आ गया और मैं ये मोबाइल भी बंद कर देता हूँ, स्पैम है, और ये मैं वापस इधर से ऐसे फिर से चल रहा हूँ। अभी मैं फिसल रहा हूँ क्या? नहीं फिसल रहा हूँ ना? एक मिनट सुनते रहो, चिल्लाओ मत। अभी दोबारा देखना, इसे कहते हैं घिसटना। कुछ लोग ऐसे भी चलते हैं, ऐसे ऐसे, है ना, ये घिसटना है। इसमें कौन सा Friction लग रहा? अब स्लिपिंग हो रही, ऐसे घिसट घिसट चलते हैं बहुत सारे लोग, ऐसे चलते हैं, ऐसे घिस, और चप्पल उनकी चार दिन में घिस जाती है। पिताजी बहुत मारते हैं लेकिन वो घिसटते ही रहते जिंदगी में, घिसट घिसट के चलते हैं। घिसटने, अब ये पैर जब Friction लग रहा है पैर चप्पल के निचले सरफेस और जमीन के बीच, तो you have to don't see my body. Friction को अगर आपको देखना है तो मेरी बॉडी को मत देखो, आपको मेरे पैरों को जमीन के और चप्पल के निचले हिस्से को देखना होगा। अब मैं नॉर्मल चल के दिखाऊंगा। अभी देखो मेरा ये पैर रुका हुआ है, रुका है जमीन पर, दोनों पैर रुके हुए हैं। अब ये पैर उठ गया, ठीक है, और ये आगे गया, फिर वो ये उठ गया। Friction लगातार लग रहा है, लेकिन किस पर लग रहा है?
जिस सरफेस पर लग रहा है वो चला था क्या? अरे जमीन और चप्पल के नीचे दो Friction आएगा, जमीन और चप्पल के बीच Friction आएगा। अभी देखना ये फिसला के नहीं, मेरे पैरों को ध्यान से देखना, जमीन पर फिसले कि नहीं? फिसला क्या? नहीं फिसला ना? कौन सा Friction लगा? स्टैटिक। अगर Friction लगा तो स्टैटिक लगा, अगर Friction लगा स्टैटिक लगा। और कई बार लोग दौड़ा लगा के ऐसे जाते हैं, दौड़ा लगा के, दौड़ा लगा के और ऊ, ऐसे करके, तो ये कौन सा Friction लगा? ये काइनेटिक लगा। समझ गए? Friction खोपड़ी में नहीं लगता, बॉडी में नहीं लगता, Friction कहां लगता है? जहां कांटेक्ट है वहां लगता है। हाँ, तो Static Friction कब लगता है? जब मैंने इसीलिए बॉडी नहीं लिखा था, तुमने बॉडी बोला था, मैंने क्या लिखा था? कॉन्टैक्टिंग सरफेस। कॉन्टैक्टिंग सरफेस पकड़ना है अपन को, जहां Friction लग रहा है उसको अगर नहीं देखा और ऊपर ऊपर बॉडी देख लिया, भाग रहे आदमी आगे, Friction पीछे लगा दो, हो गया गेम खत्म। ठीक है ना? तो इसको जल्दी से नोट करो। अभी यहां पर Friction कौन सा हो गया? काइनेटिक। जल्दी नोट कर ले फटाफट। ठीक है जी, तो अभी ये ब्लॉक चल रहा है और इस पर कौन सा Friction लग रहा है? स्टैटिक लग रहा है। कौन सा लग रहा है? काइनेटिक लग रहा है। और किस डायरेक्शन में लग रहा है ये भी पता लग रहा है हमको। ये Friction ब्लॉक के चलने की वजह से लग रहा है कि स्लिपिंग की वजह से लग रहा है? स्लिपिंग की वजह से लग रहा है, इसमें कोई डाउट तो नहीं। और जब स्लिपिंग हो रही होगी तो जो Friction लगेगा उसको कौन सा Friction कहेंगे? Kinetic Friction कहेंगे। इसमें कोई डाउट तो नहीं। अच्छा, अभी ध्यान से देखना, आप इस तरफ देखना, आप ध्यान से कि अगर ये ग्राउंड है, मान लो सरफेस है कोई, इस पर आपका कोई ब्लॉक है चल रहा है, ठीक है, तो अभी इस पर क्या लगेगा? Kinetic Friction लगेगा ब्लॉक पर आप पीछे की तरफ, है ना, और नॉर्मल फोर्स एक ऊपर की तरफ लगेगा और एक एमजी तो नीचे लगेगा ही लगेगा। तो अभी यहाँ पर दो कॉन्टेक्टिंग फोर्स है, एक Friction है और एक कौन सा है? नॉर्मल है। ये Friction फोर्स सरफेस के पैरेलल लगता है और नॉर्मल परपेंडिकुलर लगता है। तो इस पर अगर कोई बोले कि भैया कॉन्टैक्ट फोर्स जो जनरेट हो रहा है ब्लॉक पर जो लग रहा है कॉन्टैक्ट फोर्स, उसकी वैल्यू अगर कोई पूछेगा तो उसे आप क्या बोलोगे? N square plus F square. ये नेट कॉन्टैक्ट फोर्स लगा, इसको हम लोग बोलते हैं रिएक्शन फोर्स, है ना। क्या बोलते हैं? Reaction force. बहुत ध्यान से देखना अभी। तो ये रिएक्शन फोर्स कई बार इसको आर से रिप्रेजेंट करते हैं और यही होता है किसके बराबर? Under root of N square plus F square के बराबर। कोई दिक्कत की बात नहीं। अच्छा, अब देखो क्या होता है कि ये Friction कितना लगेगा, कभी ये Friction ज्यादा लगता है, कभी ये Friction कम लगता है। तो किस बात पे डिपेंड करेगा Friction?
सरफेस के मूवमेंट पर तो वो तो चल ही रहा है, ब्लॉक तो स्लिप कर ही रहा है, स्पीड पर डिपेंड नहीं करता। तो अभी पहली बात मैं आपको बता दूं कि friction will not depend on, friction does not depend on speed. वही वेलोसिटी पर और स्पीड पर दोनों पर नहीं करता भाई, डिपेंड ऑन स्पीड। आई सरफेस के नेचर पर डिपेंड करता है। किस पर डिपेंड करता है? नेचर ऑफ कॉन्टेक्टिंग सरफेसेस। किस पर डिपेंड करेगा friction? Nature of contacting surfaces. एक इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूं, क्या होता है कि बातें जो हैं इधर उधर निकलती रहती हैं, थोड़ा ध्यान से समझना अब आप। देखिए, एक पुराना कॉन्सेप्ट था, लोगों को ये लगता था कि जो सरफेसेस हैं उनके बीच में क्या होता है, इंटरलॉकिंग होती है। क्या होती है? इंटरलॉकिंग। ठीक है जी, अब ध्यान से देखना, मैं कुछ बता रहा हूं आपको। देखिए क्या था कि पहले लोगों के दिमाग में क्या कॉन्सेप्ट होता था कि सरफेस जितना खुरदुरा होगा, रफ होगा, friction उतना ज्यादा होता है। उसकी वजह लोग क्या सोचते थे, मैकेनिकल इंटरलॉकिंग, है ना। मैकेनिकल इंटरलॉकिंग का मतलब ये है कि अगर आप इस सरफेस को थोड़ा माइक्रोस्कोपिकली ऑब्जर्व करोगे तो आपको इसमें ऐसे कुछ ग्रूव्स से बने हुए दिखाई देंगे, गड्ढे से उबड़ खाबड़ ऐसा दिखाई देगा। When you will observe it microscopically, तो आपको कुछ ऐसे इस जो बिल्कुल चिकना सरफेस भी होगा उसमें भी आपको ऐसे कुछ गड्ढे गड्ढे से दिखाई देंगे, है ना। फिर वो जो निचला सरफेस है दूसरे ऑब्जेक्ट का, उसका सरफेस भी कुछ ऐसे गड्ढे गड्ढे से बने होंगे उसमें, और वो जब इसके ऊपर आएगा तो यहाँ पर कुछ ग्रूव्स इसमें एक दूसरे में मैश कर जाएंगे, तो गड्ढे से गड्ढे पुर जाएंगे, जो उभरा हुआ पार्ट होगा वो इसके गड्ढे में फिट हो जाएगा। तो उसकी वजह से मैकेनिकल इंटरलॉकिंग होगी, उस वजह से friction जनरेट होता है। पहले ऐसा लोगों का मानना था, लेकिन आज भी बहुत सारे लोग ऐसा बताते हैं कि friction का एक कारण है मैकेनिकल इंटरलॉकिंग, जो कि नहीं है, जो कि नहीं है। ठीक है, तो मैं पहली बात बता देता हूं कि फ्रिक रीजन ऑफ या reason behind friction is not mechanical interlocking. ये आपको किताबों में लिखा मिल जाएगा, बड़े-बड़े कोचिंग्स की किताबों में भी नोट्स में लिखा मिल जाएगा, लेकिन आप थोड़ा ध्यान रखना, reason behind friction is not mechanical interlocking. यहां पर मैंने नॉट लिखा हुआ है, नहीं तो नॉट भूल जाओ, ठीक है, तो Friction का मुख्य कारण क्या है? क्या मुख्य कारण है, क्या है कारण? What is friction? Friction क्यों जनरेट होता है? तो friction is electromagnetic bond between surfaces, electromagnetic bond between surfaces, ठीक है, ये Friction है। और एक और बात आपको बता दें कि अगर आप सरफेस को स्मूथ करते जाओगे, जैसे दोनों सरफेसेस को आप और बढ़िया पॉलिश करो, स्मूथ करोगे, तो Friction शुरू में घटेगा, लेकिन फर्दर ज़्यादा स्मूथ करोगे तो उसके बाद दो सरफेसेस के बीच का Friction बढ़ने लगता है। क्या होने लगता है? जब बहुत ही ज़्यादा स्मूथ कर दिया जाएगा सरफेसेस को तो उनके बीच में लगने वाला Friction क्या होता है? बढ़ जाता है। समझ गए? तो अब तो आपकी मैकेनिकल इंटरलॉकिंग पूरी गायब हो गई है, है ना? तो फिर Friction कैसे बढ़ा? तो एक ही वजह है Friction का, Friction इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉन्ड है। वो बॉन्ड कितना स्ट्रांग बनेगा, कितना ज्यादा बॉन्ड बनेंगे, ये डिसाइड करता है कि दो सरफेसेस के बीच में Friction कितना लगेगा। ठीक है, क्लियर रहेगी मेरी बात? ये मैंने आपको दो सत्य बातें बताई हैं, और ये बात मैंने देखा है किताबों में, लोगों के मॉड्यूल्स में इधर उधर गलत लिखा रहता है। ठीक है, तो इसका ध्यान रखना। अच्छा जी, अब बात आती है कि देखो Friction जो है, जैसे आप देख रहे हो, ध्यान से सुनना, क्वांटिफाई करेंगे अब हम Friction को। तो अभी जैसे मान लो ये एक ब्लॉक है, ध्यान से समझना थोड़ा अच्छे से, ठीक है, यहाँ रखा हुआ है। तो अभी मैंने कहा यार इसको खींच लेंगे हम, यहाँ पर मान लो हमने ये फोर्स लगाया और इसको पुल करना शुरू किया फोर्स लगा के। तो अभी आपको पता है कि ये फोर्स आपको लगाएँगे तो लेकिन शुरू में ये नहीं चलेगा अगर कम फोर्स लगाया तो। और Friction किधर लग रहा होगा? पीछे लग रहा होगा। कोई दिक्कत की बात है क्या? अच्छा सोचो कि एक ब्लॉक रखा हुआ था, दस किलोग्राम का ब्लॉक रखा हुआ था, इसको आपने खींचा तो आपको कम से कम इतना फोर्स लगाना पड़ेगा कि Friction को बैलेंस कर जाए। अभी पता चलेगी, वही तो समझा रहे, पहले सुनते रहना। तो ये फोर्स आप जब लगाओगे तो आप दस किलोग्राम की मान लो एक बोरी रखी हुई है, आपने एक बोरी को खींचा, अच्छी खासी आपने फोर्स लगा के खींच लिया, लेकिन आप थे इतने ताकतवर, इतने शक्तिशाली नहीं, फोर्सफुल, बलवान थे, बलवान, बलवान मतलब जो फोर्स लगा सके, और शक्तिशाली मतलब जो पावर लगा सके। आए नहीं से मतलब नहीं। तो अभी आपने क्या किया, बोरी जो आपकी गेहूँ की बोरी रखी हुई थी आपने उसको खींच लिया कि नहीं खींच लिया? खींच लिया। आप अब आपका एक दोस्त आया, कहने लगा तुम बड़े पावरफुल आदमी हो, वो उस बोरी पे बैठ गया, बोला आप खींचो। अब बोरी पर वो बैठ गया, अब बोरी आप नहीं खींच पाए, क्यों? अरे वेट कहाँ, वेट बढ़ गया, क्या वेट बढ़ गया? Friction के Friction बढ़ गया होगा यार।
हाँ तो
तो अभी आप एक बात सुनना आप ध्यान से। अच्छा वो बैठा नहीं, उसने क्या किया, उसने इस ब्लॉक को यहाँ से दबा दिया जोर से, उसने खींचो। अब अब खींचना मुश्किल हो जाएगा ना। क्यों मुश्किल हो रहा है अब? उसने तो फोर्स तो नॉर्मल लगाया ना, परपेंडिकुलर लगाया ना यार, कमाल करते हो यार, ये तो फोर्स Friction को बैलेंस करेगा ना। तो अब आपको थोड़ा ध्यान से सुनना है। इसका मतलब ये हुआ कि इन दो सरफेसेस के बीच में एक नॉर्मल लग रहा था, है ना, लग रहा था कि नहीं? ये जो नॉर्मल फोर्स था ये बाय the way इसके एमजी को बैलेंस कर रहा था। हमने क्या नोटिस किया कि अगर हम इसको ऊपर से दबाएंगे तो ये नॉर्मल बढ़ेगा, नॉर्मल बढ़ेगा तो हमने देखा कि Friction भी बढ़ जाता है। अगर हम नॉर्मल बढ़ा दें किसी तरह से, इसको दबा के या इसके ऊपर किसी को बिठा के, तो हमें यहाँ पर जो पुलिंग फोर्स है वो ज़्यादा लगाना पड़ता है क्योंकि Friction बढ़ जाता है। तो हमने एक बात अंदाजा लगा ली कि यार एफ प्रोपोर्शनल टू एन आएगा, ये बात तो हमने कहा तय है, है ना। लेकिन कई कई सरफेसेस में हमने देखा कि अगर नीचे मान लो ऑयल डाल दो तो दो क्या चार लोग बिठा दो फिर भी अंदर खींच देता है इसे, और अगर नीचे ऑयल ना डालो सूखा रखो तो उस समय खींचना मुश्किल होता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये Friction जो है नॉर्मल पर तो डिपेंड करता है, लेकिन इन दोनों सरफेसेस के नेचर पर भी डिपेंड करता है, है ना। तो हमने कहा यार फिर ये जो नेचर है, ये नेचर को हम रिप्रेजेंट करते हैं म्यू से, प्रोपोर्शनैलिटी हटाते हैं, is equal to mu N कर देते हैं। ये म्यू कौन है? ये है नेचर ऑफ सरफेस। ये कौन डिसाइड करता है? ये म्यू एक कांस्टेंट है। जब भी प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाते हैं आप तो आपको एक कांस्टेंट लगाना पड़ता है। इस कांस्टेंट का नाम हमने रखा म्यू। इसका नाम नहीं, इसका सिंबल है म्यू। इसका नाम क्या है? इसका नाम है कोफिशिएंट ऑफ Friction. क्या नाम है? इसका नाम है कोफिशिएंट ऑफ Friction. समझ गए बात को? <coughs> अच्छा, अब लेकिन हमें पता है कि यार Friction कितने तरह के होते हैं भाई साहब, कितने तरह के Friction होते हैं? तीन तरह के तो नहीं होते? ती, दो, तीन, दो, चार, हाँ दो, बस दो ही। मैंने पढ़ा था बचपन में, किताबों में लिखा रहता है ये Friction, वो friction, rolling friction, sliding friction, braking friction, ऐसे बहुत सारे। दो ही तरह का Friction होता है, तीसरे तरह का कोई Friction नहीं होता। कितने तरह के Friction होते हैं? Fundamentally there are only two types of friction. कौन कौन से? हाँ, टाइप्स की अगर आप बात करोगे तो fundamentally there are only two types. अब उसको क्या है कि बच्चों को समझाने के लिए टर्मिनोलॉजी को लोग एक्सटेंड करके कुछ कुछ समझाते रहते हैं, है ना। उस चक्कर में बच्चों का समझ गड़बड़ा जाती है। फिर जब उन्हें असली बात पता चलती है तो वो कंफ्यूज ही कंफ्यूज रहते हैं एकदम, है ना। तो Friction कितने तरह का होता है? दो टाइप के Friction आएंगे। एक Friction होता है काइनेटिक, कौन सा होता है जी? Kinetic friction. दूसरा कौन सा होता है भाई? दूसरा Friction होता है स्टैटिक। समझ रहे हैं बात को आप? अच्छा, तो दूसरा होता है Static Friction. अच्छा ये बताओ, हम Kinetic Friction की बात करेंगे अभी, करें कि ना करें? कर लें, कर लें। मैंने कहा अभी मैंने बात की Kinetic Friction की। Kinetic Friction कब लगेगा? हाँ जी, Kinetic Friction की जो वैल्यू आएगी उसको हम लिखते हैं म्यू के एन से। किससे लिखते हैं? म्यू के एन से। What is mu K? Coefficient of kinetic friction. अब म्यू के यार इसमें क्या है यार, अरे गजब, ये स्टैटिक्स के लिए हम लोग ऐसे लिख देंगे कि तुम तेज हैं यार बचपन से, बचपन ऐसे होते हैं तेज लोग, उन्हें पता रहता है स्टैटिकली ऐसे जाएगा। तो Kinetic Friction लगता कब है? Acts during slipping. Slipping तो समझते हो ना, कहने लगे बहुत गिरे भाई साहब, फिसल फिसल के सब समझते हैं। ड्यूरिंग स्लिपिंग है ना, स्लिपिंग के दौरान लगेगा। कब लगेगा? दौरान, ड्यूरिंग स्लिपिंग। इसकी वैल्यू कितनी होगी? Kinetic Friction की वैल्यू कितनी होगी? इसको एफ के से लिख दें। इसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है और वो होती है म्यू के एन। अच्छा, ज्यादा वेलोसिटी से चलोगे तो ज्यादा Friction लगेगा, कम? स्पीड पर डिपेंड नहीं करता, किस पर डिपेंड करता है? स्लिपिंग पर और नेचर पर डिपेंड करता है। एक बार स्लिपिंग हो गई तो अब वो जानलेवा स्लिपिंग हो, वो एकदम फिसड्डी स्लिपिंग हो, स्लिपिंग है तो Kinetic Friction लगेगा और इतना ही लगेगा। कब तक लगेगा? जब तक नहीं, रुक नहीं, जब तक स्लिपिंग खत्म ना हो जाए। हाँ, जैसे मान लो आप ट्रेन में फिसल के गिरे तो तब तक Friction थोड़ी लगे जब तक ट्रेन रुक ना जाए। <laughs> तुम ट्रेन पर ना रुक जाओ, मतलब चलोगे तो दोनों ही। अरे है हाँ, तो Kinetic Friction लगेगा कितना? म्यू के एन के बराबर लगेगा। और कब लगेगा? जब तक, और जब स्लिपिंग नहीं होगी तो Static Friction लगेगा। और Static Friction लगेगा काहे के लिए? हाँ, और कहां स्लिप तो ही नहीं रहता। बहुत ही बढ़िया बात, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। Kinetic Friction की वैल्यू फिक्स्ड होती है, कितनी होती है? म्यू के एन के बराबर, है ना। और हमने पता दूसरा Friction हमने हमारे जीवन में एक आ चुका है, Static Friction. मोस्टली हम लोग Static Friction में जीते हैं। किसमें जीते हैं? हाँ, और अगर कोई फिसल के घिसट के रुका, आपको पता है उसका क्या हाल होने वाला है। कहने लगे भाई फिसले और घिसट के रुक गए ना, Kinetic Friction बहुत बुरा होता है, बारिश में होता है। कहने लगे भाई साहब। हाँ, तो Static Friction कब लगता है?
ऑब्जेक्ट रुका हुआ नहीं। Static friction acts between surfaces when there is tendency of slipping. Tendency of slipping कब लग रहा होता है? जब उनमें फिसलने की प्रवृत्ति हो, टेंडेंसी हो, मतलब, मतलब कि अगर Friction नहीं लगा तो फिसल जाएँगे। नहीं समझे बात आप। जैसे अब आप ऐसे बोर्ड पर ऐसे कई लोग ऐसे टिक के खड़े हो गए, अब कौन बचाया उन्हें? Static Friction बचाए। और ना होता तो, तो हम यहाँ ना होते, होते क्या? पैर चले गए होते आगे, खोपड़ियाँ चली गई होती नीचे, हो गया होता कार्यक्रम समाप्त। नहीं, हाँ, तो Static Friction कब लगेगा? हाँ, जब टेंडेंसी, टेंडेंसी, टेंडेंसी क्या होगी? स्लिपिंग की टेंडेंसी होगी ऑब्जेक्ट में सरफेसेस के बीच। नहीं समझे बात को। स्लिपिंग की टेंडेंसी होगी जब सरफेसेस, जैसे मान लो रस्सी पकड़ के आप चढ़ रहे हो, तो रस्सी को आप ऐसे पकड़े हुए हो, तो Friction लग रहा है आपके हाथ और रस्सी के बीच, लग रहा है कि नहीं? और आप पकड़े हुए हो और फिसल नहीं रहे हो, तो कौन सा Friction लग रहा है? स्टैटिक, वही रोके हुए है। आई नहीं समझे बात, समझे, समझे, समझे का नहीं? कहां पर? हाँ हाँ ठीक है, ध्यान से देखना आप, अब समझना। स्टैटिक, अरे इधर सुन लियो, इधर सुन लियो। Static Friction कब लगेगा? When there is tendency of slipping but not slipping. ठीक है, अभी मैंने कहा ये इंक्लाइन सरफेस बनाया, ये कुछ एंगल है थीटा, यहां पर एक ब्लॉक है और ये ब्लॉक अभी is not slipping, block is not slipping. तो कौन सा Friction लग रहा है ब्लॉक पर, जल्दी बताओ। तो Friction ब्लॉक पर लग रहा होगा कितना? स्टैटिक। और इधर भी लग रहा होगा कितना? स्टैटिक। <coughs> स्लिपिंग कहाँ है? स्लिपिंग नहीं है, स्लिपिंग की टेंडेंसी है। मतलब अगर ये Friction ना लगेगा तो ये फिसल जाएगा। <clears throat> तो Friction उसको फिसलने से बचाए हुए है और वो फिसलने ही नहीं दे रहा। जब तक फिसलने नहीं दे रहा तो कौन बचाया? और जब एक बार फिसल गया तो फिर अब कौन रोकने की कोशिश करेगा? काइनेटिक। <clears throat> फिसलने के दौरान कौन लगेगा? और फिसलने के पहले स्टैटिक। फिसलने से पहले है ना ये not slipping. समझ रहे हो बात को?
तो फिसल जाएगा। अच्छा अब सुनते रहना ध्यान से एक बात और, अब समझना है आपको कॉन्सेप्ट। मैंने आपको Kinetic Friction बता दिया क्या, कितना लगता है? म्यू के एन, इसमें कोई दिक्कत की बात तो नहीं। कब लगता है Kinetic Friction? जब स्लिपिंग हो रही हो। अच्छा मैंने कहा चलो एक ब्लॉक देख लो, ये ब्लॉक है, ये जमीन पर है, ये चल रहा है यहाँ पर पाँच मीटर पर सेकंड की स्पीड से, इधर इस पर एक फोर्स लग रहा है, क्या लग रहा है जी? एक फोर्स लग रहा है, और इस फोर्स की जो वैल्यू है वो है कितनी है? एक लाख है, दस लाख है, और अब कितनी है? एक करोड़, एक करोड़, और अब कितनी है? दस करोड़ न्यूटन का फोर्स लगा दिया है, टेन करोड़। और ये एक किलोग्राम का ब्लॉक है, और ये वाला डायरेक्शन है ईस्ट डायरेक्शन, और ये वाला डायरेक्शन है वेस्ट डायरेक्शन। बताओ Friction किधर लगेगा, किस डायरेक्शन में लगेगा? ब्लॉक पर। Direction of friction on block, direction of friction on block, east या west? India is the best. हाँ जी, किधर लगेगा भैया? ईस्ट पे लगेगा। काय ब्लॉक पे किधर लगेगा? फोर्स को रोकने के लिए। हाँ अभी मुझे ये बताओ, अब मैंने कहा Friction की बात आ गई, कौन सा Friction लगेगा? Kinetic Friction क्या देख के लगता है? Kinetic Friction दो सरफेसेस को देखेगा, एक ब्लॉक का सरफेस नीचे वाला, ये वाला सरफेस, और एक ये वाला सरफेस। ये वाला सरफेस किधर जा रही है? जमीन किधर जा रही? नहीं, नहीं जा रही। ये वाला सरफेस किधर जा रहा है? अभी आगे जा रहा है, इसके पास वेलोसिटी इधर की तरफ है। Friction किधर लगेगा? है पीछे, मतलब वेस्ट या ईस्ट? फोर्स से कोई लेना देना ना है, है मोशन किससे डिफाइन होगा, वेलोसिटी से कि फोर्स से? डायरेक्शन तो पता लगे ना, स्लिपिंग का पता चला ना मोशन से। इसका मोशन किधर को है, तो ये किधर स्लिप कर रहा? आगे, तो Friction किधर लगेगा? कब तक?
जब तक ये स्लिप कर रहा है आगे की तरफ, तो इस मूवमेंट पर इस फोर्स का कोई रोल नहीं है Friction डिसाइड करने में। Friction अभी इस फोर्स के साथ मिल के इसको रोक लेगा, लेकिन आपको पता है कि भविष्य इसका ठीक नहीं है। लेकिन हम भविष्य में नहीं जीते, वर्तमान में जीते हैं। हमसे सवाल पूछा गया वर्तमान में, प्रेजेंट में, कि अभी Friction किधर लग रहा है, तो आपको अभी का बताना है। अब आप सोचने लगो कि यार अभी अभी बस ये बताओ क्या इसके जीवन में कुछ बचा नहीं, अब भी रुकेगा, इधर ही भागेगा खटाक से, है ना। वो बात की बात है, वो भले से अगले पल की बात हो, हम अगले पल की भी नहीं सोचते। कितने ऑप्टिमिस्टिक लोग हैं हम लोग यार, हैं। Friction देखो कितना ऑप्टिमिस्ट, कितना बड़ी सोच वाला है Friction. इस पल में जी रहा है वो, कहने लगे अगले पल में अगले पल देखा जाएगा। अगले पल उसे पता है कि वेलोसिटी इधर होने वाली है, उसके बाद पूरी जान लगा के कुछ ना कर पाएगा वो, लेकिन उसे लगना उधर ही है थोड़ी देर के बाद, लेकिन अभी Friction इधर ही लगेगा। क्या सोच यार Friction यार, है ना। तो ब्लॉक पर Friction किधर लग रहा होगा जी? कौन सा Friction लग रहा होगा जी? अरे गजब, कितना लग रहा होगा जी? आप कहोगे इसकी एक ही वैल्यू होती है म्यू के एन के बराबर। कितनी वैल्यू होती है म्यू के एन की वैल्यू? अभी हम देंगे, आप कर बताएँगे, आप अभी टेंशन ना लो आप। चलिए मैं आपको सवाल दे देता हूँ छोटा सा नन्ना सा, ठीक है। जल्दी से आप नोट करते हो, तब तक मैं सवाल लिख देता हूँ। अभी मैंने कहा ये देखिए ब्लॉक है, ये दो किलोग्राम का ब्लॉक है, ये ज़मीन है, यहाँ पर म्यू के की वैल्यू मैंने आपको दे दी zero point eight newton, ए ज़ीरो पॉइंट एट ओनली, कोई घबराने की बात तो नहीं। ब्लॉक आपका रेस्ट पर है। Find value of kinetic friction acting on block. कितना Friction लगेगा ब्लॉक पर जल्दी से बताएँ। म्यू सिक्सटीन न्यूटन लगेगा। किधर को लगेगा? कहने लगे हमें बस फॉर्मूला याद कर लिए थे हम तो, हमारे निपटा दिए सोलह न्यूटन। तो अभी आप वैल्यू क्या बताओगे? क्या बताओगे? जीरो। कहने लगे हम सवाल पढ़ते नहीं, जवाब देते हैं भाई साहब। अब आप अपना सवाल बदल ले, है ना, एक और एक और देते। तो पहले सवाल का आंसर आपने दे दिया एकदम सही, जिसमें आपको मिला जीरो, निगेटिव मार्किंग नहीं थी किस्मत से आपकी, है ना। सोलह न्यूटन कहने लगे भाई साहब हमसे खेल ले भाई।
कोई घबराने की बात नहीं, टेंशन लेने की कोई बात नहीं। इस बार बताइएगा आप। ये तीन किलोग्राम का ब्लॉक, इसके ऊपर एक दो किलोग्राम का ब्लॉक, ये चल रहा है पाँच मीटर पर सेकंड से, और ये भी इस इंस्टेंट पर चल रहा है पाँच मीटर पर सेकंड से, और ये है ग्राउंड। अलग अलग कहाँ चल रहा है? साथ साथ चल रहा है, लिखा तो पाँच से वो भी चल रहा है, पाँच से भी चल रहा है, तो अलग अलग कहाँ हुए? साथ साथ चल रहे हैं। ठीक है, अभी यहाँ पर आपको फ्रिक्शनल कोफिशिएंट म्यू के की वैल्यू दे रखी है zero point three. Find friction acting on lower surface of lower surface of three kilogram block. है जी, फिफ्टीन ड्यू वेस्ट, पक्की बात। अब आपको करना क्या पड़ेगा, आप कहोगे देखो भैया जी अभी यहाँ पर ये दोनों एक साथ चल रहे हैं, तो for a moment we can consider them as a single body. तो मैंने कहा ये दो किलोग्राम का था, ये तीन किलोग्राम का था, you can treat them as a single body. तो अभी आप इस पर एम जी कितना दिखाओगे, फिफ्टी न्यूटन। तो नॉर्मल ऊपर की तरफ कितना लगेगा बेटा, पचास न्यूटन। और ये आगे जा रहा है ना, इसमें वेलोसिटी मोशन किधर की तरफ है, आगे की तरफ। और नीचे जमीन पर मोशन किधर की तरफ है, जमीन किधर जा रही, कहीं नहीं जा रही। तो मतलब ये ब्लॉक आगे फिसल रहा है, Friction किधर लगेगा, कौन सा लगेगा, Kinetic Friction की वैल्यू क्या होती है, म्यू के की वैल्यू पॉइंट थ्री, नॉर्मल की वैल्यू पचास, कितना हो गया पंद्रह न्यूटन। इसमें कोई दिक्कत? कौन सा Friction लगा, काइनेटिक। आसानी से बता दिया आपने। एग्जाम्पल नंबर द्वितीय, द्वितीय समझते हैं आप लोग, दो, अच्छा दो। <coughs> चलो अच्छा अब बताना इस बार खतरा है।
एफ एफ, ये जमीन है, ठीक है, घबराने की कोई बात नहीं। ये चल रहा है फाइव मीटर पर सेकंड से, ये चल रहा है सिक्स मीटर पर सेकंड से, ये चल रहा है थ्री मीटर पर सेकंड से, ये चल रहा है टू मीटर पर सेकंड से, ठीक है, ये चल रहा है वन मीटर पर सेकंड से, और ये चल रहा है सेवन मीटर पर सेकंड से। अब आपको बताना है क्या कि ए और बी के बीच में Friction होगा। हर जगह Friction है। कितनी जगह Friction है? हर जगह Friction है। तो सबसे पहले मास वास कुछ नहीं, आपको सिर्फ जो बताना है, show the direction, show the direction, कौन सा Friction लगेगा? पक्का हर जगह, सब जगह स्लिप कर रहा है। अच्छा, show the direction of friction at each every contacting surface. पंद्रह सेकंड मिलेंगे आप, ठीक है। आप देखना भाई, ध्यान से समझ लो, ठीक है, मामला खतरनाक है। ए पर Friction किधर लगेगा भैया? ए पर Friction लगेगा पीछे। कौन लगाएगा? कौन लगाएगा? कौन? बी लगाएगा। और बी पर Friction कौन लगाएगा? अभी इस सरफेस पर अगर बात की जाए, यहाँ दो सरफेस है, एक ए का है और एक बी का है, ये दोनों कांटेक्ट में है। तो मैं इन दो पर फोकस करता हूं। पहले मैंने कहा ये ए है और ये है बी नीचे, मैं थोड़ा इनको अलग अलग बनाता हूं फोर्स डायग्राम के लिए, ठीक है। ए जा रहा था आगे पांच मीटर पर सेकंड से, बी जा रहा था आगे छह मीटर पर सेकंड से। तो Friction जो लगेगा बी की वजह से ए पर लगेगा और ए की वजह से बी पर लगेगा। ए पर जो Friction आएगा, इधर जो Friction आएगा वो कौन लगाएगा? ये। और इधर जो Friction आएगा वो कौन लगाएगा? ए है। तो अभी इधर किधर को आएगा Friction?
पीछे की तरफ। ये आप नहीं डिसाइड करो, जिसको लगाना है Friction उससे पूछो। किससे पूछे? तो मैंने बी से पूछा। किससे पूछा? बताओ, क्या पूछा? बताओ ए पर Friction किधर को है? क्या पूछा? तो उसने कहा ठहरो। क्या कहा उसने? उसने कहा ठहरो, हम देख के बताएंगे। किसने कहा? बी ने क्या कहा? ठहरो ठहरो, देख के बताएंगे, देख के बताएंगे। तो ये जिसने देखने की, जैसे ही इसने देखा तो ये कौन बन गया? ऑब्जर्वर। जैसे ही ये ऑब्जर्वर बना, इसने कहा मैं रेस्ट पर हूं, मैं अपना मोशन इसको पलट के दूंगा। मैंने कहा दे दो तो मैं जो करना है कर लो, Friction बताओ बस। अब इसने कहा कि ये तो जा रही है पीछे। किसने कहा? बी ने कहा ए पीछे फिसल, फिसल लिया है, Friction लगेगा आगे। हमने कहा ठीक है, बहुत बढ़िया। ए ने, ए को नाराज हो गया, ये कहे ए बी ने Friction लगा दिया ना। उसने कहा न्यूटन थर्ड लॉ, क्या कहा? Every action has equal and opposite reaction. तो अगर बी ने मेरे ऊपर Friction आगे की तरफ लगाया है तो मैं बी पर Friction लगाऊंगा पीछे की तरफ। तो ए पर Friction किधर की तरफ हो गया? आगे की तरफ, और बी पर Friction हो गया पीछे की तरफ। कोई दिक्कत की बात है नहीं। अब हमने कहा बी और सी के बीच की बात कर लें, करें कि नहीं करें? तो मैंने कहा ये देखो अब बी और सी के, अब एक तो कार्यक्रम निपट गया। अब हमने कहा हम बी और सी के बीच का Friction खेलेंगे। तो हमने कहा ये बी है, बी किधर जा रहा था? छह से जा रहा था बी, और सी किधर जा रहा था?
थोड़ा आगे जा- आगे है
सी जो जा रहा है तीन से जा रहा है ना, तीन से जा रहा था। अब हमने कहा यहां का Friction चाहिए, इस सरफेस का, इस सरफेस का Friction चाहिए। तो मैंने कहा ये बी है और ये सी है, इन दोनों के बीच का Friction चाहिए। तो किससे पूछें?
पीछे
बी से पूछ लो चाहे सी से पूछ लो। बी से पूछोगे तो वैसे बताएगा और सी से पूछोगे तो वैसे बताएगा। तो बी से पूछा चलो। तो बी को जैसे ही आपने ऑब्जर्वर बनाया, बी ने कहा कि रुक जाओ, ठहरो ठहरो ठहरो। हमने कहा लो ठहर जाओ। अब अपनी वेलोसिटी किसको दे देगा? इधर की तरफ सिक्स मीटर पर सेकेंड दे देगा। अब क्या बताएगा सी के बारे में? सी किधर जा रहा? पीछे जा रहा, क्योंकि छह पीछे और तीन आगे, तो नेट तीन पीछे। तो इस पर Friction लगा देगा, इस पर आगे की तरफ। और चूंकि इसने इस पर Friction आगे लगाया तो एक्शन रिएक्शन पेयर इस पर Friction किधर लग जाएगा?
वो भी पीछे की तरफ पीछे लग रहा है
वो ऊपर वाले सरफेस पे लग रहा था भाई।
तो लग तो दोनों तरफ पीछे है।
हाँ, तो हमने कब मना किया?
नहीं, अभी अभी कैसे अभी कैसे? अब बी और सी के बीच का Friction दिख गया, इसका Friction का नाम रख लो, चलो एफ वन या एफ ए बी, इसका नाम रख लो एफ ए बी, इसका नाम रख लो एफ बी सी, इसका नाम रख लो एफ बी सी। अब सी और डी के बीच में बताएंगे तो बताओ सी पर Friction किधर लगेगा? डी के कारण पीछे, नहीं पीछे, पक्का पीछे, कोई घबराने की बात नहीं। कार्यक्रम रंगारंग कर दिया जाए, कर दिया जाए, ठीक है, रंगारंग कार्यक्रम में रंग गायब है, ठीक है। देखिएगा आप सी पर जो Friction लगेगा वो लगेगा पीछे, क्योंकि जैसे ही इसको ऑब्जर्वर बनाओगे डी को, ये अपना दो और इसको दे देगा इधर को, तो ये आगे बढ़ता हुआ देखिएगा Friction लगा देगा पीछे, इस पर किधर लगेगा आगे। अब ई से बताओ Friction किधर लगेगा, ई से डी पर, तो अब डी ई कहेगा हमें ऑब्जर्वर बनाओ, तो अपना मोशन इसको पलट के इधर देगा, तो फिर किधर Friction लगाएगा डी पर आगे, और इस पर किधर लगेगा पीछे। एफ और ई के बीच, ई पर किधर, अब ये एफ जो है आगे और एफ पर किधर पीछे। ये सब किसी को कहीं डाउट है बोलो जल्दी। एफ को ऑब्जर्वर बनाओ तो ये अपना मोशन सेवन जो था इसको पलट के देगा इधर, तो सेवन आगे इधर और वन पीछे, तो कितना हो गया, तो सारी जगहों पर Friction दिख गया। ग्राउंड का Friction बताओ। अभी ये बताओ कि ग्राउंड से जो Friction लगेगा वो किधर को लगेगा, इस एफ वाले ब्लॉक पर Friction किधर लगेगा, पीछे। बहुत सिंपल सी बात है ना, तो इस पर Friction लग जाएगा पीछे, और ग्राउंड पर जो Friction लगेगा वो किधर को लगेगा, आगे को लगेगा। तो सब जगह Friction देख पाइए, कौन सा Friction है, Kinetic Friction है। ये स्लिपिंग हो रही है ना हर जगह, तो जहां जहां स्लिपिंग होगी वहां पर कौन सा Friction लगेगा, हमेशा Kinetic Friction लगेगा। ठीक है, समझ गए बात? ठीक है, तो अभी अपन आज यहीं तक करते हैं, इसके बाद अपन इस पर बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, स्टैटिक्स के, काइनेटिक्स के, सबके प्रैक्टिस भी करेंगे कुछ। चलिए ठीक है।